मैं इतना ही कहना चाहते हूँ कि कॉंग्रेस की जो भी कारेकरता कान खुलने की बात कर रहे हैं उन्होंने इस बात को प्रमानित कर दिया कि राजी नीती कॉंग्रेस पार्टी के लिए व्यवसाय है राष्ट नीती से कॉंग्रेस पार्टी का कोई संबंद रहे हैं नमस्कार, नेक्स्ट नाइन नियूज देख रही है आप और मैं हूँ आपकी सत्थ प्रग्या सिंग, कॉंग्रेस निदार राहूल गांधी इस वक्त अमेरिका की दोरे पर है, लगादार राहूल गांधी जिस तरह से अमेरिका के दोरे के दोरान कई मुद्दों पर खुल ख लगते हुए नजर आ रहा है, जहां हर कोई राहूल गांधी की तारीफ करता हुआ नजर आ रहा है, तो ऐसी में राहूल गांधी के बयानों को लेकर देश में काफी जादा बावाल बस रहा है, भारते जुनता पार्टी के नेता लगतार राहूल गांधी के बयानों को ले भी इसी तरह की शबतों का इस्तमाल किया गया था जबुए 270 के कि दीऊ इसी मुकादमे के चलते राहूल गांधी को गुज़रात की सूर डिस्टिक ऑपनी दो साल की सदा भी सुना दी लेकिन जब उन्हीं राहुल गांधी को दिवालिया कमजोर मांसिक इस्तिती का आगरा में भरती हो जाना चाहिए क्योंकि वो पागल है इस तरह के बायान जब दिये जाते हैं तब इंडिताओं को यह याद नहीं आता कि उन्हें भी अपने शब्दों की मर्यादा को नहीं लांगना चाहिए उनके खिलाफ अभी मानहानी का मुकदमा हो सकता है या फिर वो ये बहतर तरीके से जानते हैं कि वो सत्ता का हिस्सा है वो सत्ता रोड पार्टी का हिस्सा है इसलिए उन्हें कुछ भी कहने किया जाती है ऐसे में सवाल लगतार ये उच्छा है कि आखिरकार राहूल गांधी ने ऐसा क्या कह दिया जिसके चलते फार्टे जंदापार्टी के मंत्री इतने ज्यादा बॉखलाते हुए नजर आ रहे हैं वो आप लगतार तब से सुन ही रहे होंगे हम भी कई बार आपको सुनवा च चाके उन्होंने कहा कि भारत में दो सोचों की लड़ाई चल रही है हमारी महत्मा गांधी की सोच है और इन लोगों की गोडसे की सोच है और इसी के बीच में जगड़ा है तो राहूल गांधी जी ने जो बात कही उसको तो आपने सत्यापित कर दिया इतनी ही जल्दी और यही तो बात राहूल गांधी जी कहते हैं कि हम नफरत के बाजार में महभबब की दुकान खोलना चाते हैं और आप सब के माध्यम से आज मैं बताना चाता हूँ कि उस नफरत के बाजार में मिलती है हिंसा, ग्रेना, नफरत, जूट की राजनीती, बेरोदिजगारी, किसानों पे अत्याचार जहां हमारे खिलाडी हैं लाचार और उस बाजार में जो हम महबत की दुकान खोलना चाहरे हैं हमारी उस महबत की दुकान में मिलता है 500 रुपे का सिलेंडर उसमें मिलते है युवाओं को रोजगार के अफसर उसमें मिलता है दबे कुछले पिषडी जातियों के लोगों को सम्मान उसमें मिलती है सदभावना प्रेम करुना ये हम महबत की दुकान खोलना चाह रहे हैं और हम पुना एक बार मोधी जी से मांग करते हैं कि मोधी जी अपने इस मुख्य मंत्री को पूर मुख्य मंत्री को पार्टी से बाहर का रस्ता दिखाईए इन्हें पार्टी से निकालिए और देश में एक संदेश दीजिए कि महात्मा गांदी जी के हत्यारों का महिमा मंदल करने वालों की भारतिय राजनीती में कोई जगे नहीं है गया था तो एक नया कीरती मान उन्होंने वो स्थापित किया जो इस देश के चौदा और प्रधानमंत्री नहीं कर पाए सिंपल तो पर बता दूं अगर इस समय इस वक्त इस सेकेंड पर एक बच्चा इस देश में पैदा हो रहा है तो उसके सिर पर भी एक लाख बीस हजा रुपए का करजा लादने का काम मोधी सरकार ने पिछने नौ साल में किया है और अगर और सिंपली बोलने पर आ जाओं तो हर सेकेंड इस सरकार ने चार लाख रुपए का करजा लिया है हर मिनिट पर लगभग धाई करोड का लिया है हर घंटे पर 144 करोड का करजा लिया है हर महीने एक लाख करोड से जादा और हर साल लगभग साड़े बारा लाख करोड का करजा लिया है इसलिए नौ सालों में सो लाख करोड से जादा का करजा लेने का कीरतिमान और इस देश के लोगों पर करजा के बोश तले उनको दमाने का कीरतिमान नरेंद्र मोधी जी ने अस्थापित किया है there is a challenge in India there is an attack on the democratic structure of our country full scale attack on our institutions on our judiciary on our media and it is your responsibility and our responsibility to defend the idea of India and the idea of India the central piece of the idea of India is our constitution and our democracy modern India cannot exist without our constitution and without our democracy right so what excites me in this type of a meeting that I come here and I see people thousands and thousands of people who believe in the idea of India who believe in the democratic principles of our country who believe in the constitution who believe that we should be affectionate to each other that we should love each other and I must tell you it gives me tremendous strength tremendous strength when I see you and I see the way you behave and I see the way you act because in each of your hearts there is India you take a look at it and you take a look at it you take a look at it you take a look at it मेने देखा है इसी ट्रिप मेने देखा you see a person from another culture you'll help them immediately you'll not ask what religion are you what community are you from what are you wearing no you'll say if you need my help I don't care which religion you're from I'm Indian and I'm going to help you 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 you